नमस्ते विद्यार्थी मित्रो धोरण साथ विस्ते हिंदी आपणे आईडियाल माँथी अभियास करीशु। आपणे आगणना विडियो माँ पेस नम्बोर आठ सुदी आईडियाल माँथी लखवानू। छे तो दरेक विद्यार्थी आईडियल औने साथ ये पेन राखे औने विद्यार्थी मेत्रों मन्थली परिक्षामा तमारे साडामा आईडियल जमा करावानी रेशे एटले जेटलू तमे पूरियू छे लख्यू छे ए चेक करवा माटे तमारे साडा आईडियल आप पानी रेशे तो जेटलू बाकी छे ए बद्धू पूरू करवानू रेशे सारा अक्सरे औने छेक छाक न थाई तेनू खास त्यान राख जो अने तमारे मंतली परिक्सा मा थी आमा थी न जमाच्वानू छे एटले अगाव थी तैयारी करजो कारण के चियारे पेपर हसे तियारे तमारी आईडियल छे ए साडा मा हसे तो चालो आपने हवे सरुवात करिये पेश नंबर 9 थी तो दरेक विद्यार्थी पेश नंबर 9 खोली ने तैयार राखे प्रश्णा नंबर 9 नीचे दिये गए सब्दको उच्चित क्रम में रख पर अर्थ पुर्णा वाक्य बनाई आया सब्दाचा नहीं आडावडा छे तो आपने ही व्यवस्तित रिते गोटवी ने एक अर्थ पुर्णा वाक्य बनावानू छे तो जीवन जल हे ही जल ही जीवन हे जल ही जीवन हे आ रहे ते त्यार बच्ची बीजू रंग कौन फुलो भरता में ही फुलो में फुलो में रंग कौन फुलो में रंग कौन फुलो में ही बादल चमकती क्यों बिजली है में तो ही स्वाव से बादल में बिजली क्यों चमकती है बिजली क्यों चमकती है त्यार बच्ची अग्यार दस्मा प्रश्णा चे के वच्चन परिवर्तन कीचे कली खिली नहीं है तो ही कली नू सोथाई जासे कली या च्यारे बबबच्चन करो छो त्यारे दीरगई रश्वाई बनी जाई छे कली या खिली नहीं है भीजू चीडिया चहक रही है तो चीडिया चहक रही है दरवाजे खुले है तो इनू सोथासे दरवाजा खुला है आतमी दोडता है तो आतमी दोडते है लड़किया पड रही है तो इनू सोथासे लड़की पड रही है मेदान हरा भरा है तो सोथासे मेदान हरे भरे है बिजली चमकती है खेत में धान्या भरपूर है खेतो में धान्या भरपूर है वसंत में कोयल की कुप सुनाई देती है सुनाई देती है अग्यार में प्रशना चे निमना लिकेट सब्दों के समानार्थी सब्दों दीजिए और वाक्या में प्रयोग कीजिए तो खुशी नो समानार्थी यहीं लखवानों त्यार वाक्या लखवानों तो खुशी नो समानार्थी सुथाई आनन्दों तेनु वाक्या मेच चितने पर पूरी टीम खुशी से उचल पड़ी टीम खुशी शे उचल पड़ी उचल पड़ी त्यार पची पेज नमबर दस पर खुश्बु तो खुश्बु नो समानार्थी सब्सुथाई तो के सुगंध तहीं लखवानों सुगंध वाक्या मन से सभी को सभी को फूलों की फूलों की खुश्बु पसंद होती है बहुत नो समानार्थी ज्यादा अथ्वातो अधिक कोई पन एक सब्द तमें लखी सको चादू गर का खेल देखने कि बहुत लोग आये थे मस्ती तो मस्ती नूंख से आनंद अथवा उल्लास उल्लास वाक्या बन से प्रवास में प्रवास में सभी विद्यार्थी ओनी सभी विद्यार्थी उनी बहुत मस्ती की बहुत मस्ती की त्यार पचिलीनों सब्द छे सीर्चन हार सीर्चन हार इटले प्रवु वाक्या बन से सीर्चन हार ने इस सुंदर स्रुष्टी की इस सुंदर सुंदर स्रुष्टी की रचना की है रचना की है यार तो स्मरुष्टी समना की सुंदर स्मरुष्टी राज कुमार को अपने मित्रों की अपने मित्रों की याद आय। याद आय। याद आय। त्यार बची प्रश्णा नमबर बार नीमन लिखी सब्दो कोश्ब्द कोश्ब्द के खरम में लिखे तो पेलो सब्द आउसे उठकर बीचो सब्द कलिया त्रीचो सब्द आउसे चांद त्यार बची नों सब्द आउसे मुस्कान अने छेलो सब्द आउसे कोई आउसे मेदा त्यार बची प्रश्ब्द आउसे इरा दा पेलो सब्द त्यार बची उक गुझारीश तरूवर अने मुझत त्यार बची प्रश्ब्द नमबर तेर सोरी बिजली चमकती है और ठंडक का एहसास होता है चारो और हरियाली चा जाती है नदी और ताला वो पाने से भर जाते है आकास में इंद्रदनस देखने का बेहतेरिन मुका मिलता है मोर अपने पांग पेला कर जूने लगते है इस तरती पर मुझुद हर जीव जन्तु एक नई जीवन का अनुभव करता है किसानों की खुशिका तो ठीकाना ही नहीं रहता वे अपनी केतों में हल चलाते हैं हमारे देश के लिए वर्शारूतु बहुत उप्योगी है त्यार पची पेज नंबर अग्यार पाठ त्रण कुत्ते की वफादारी कहानी प्रश्ना नंब ए निमन लिखित प्रत्येक ब्रश्न के उत्तर के लिए दिये गए विकल्पों में से इस सही विकल्प चुनकर लिखिये पेलो प्रश्ना पेलो चे कुत्ते की वफादारी कहानी के लेख कोन है तो अही जवाब सु आउसे बी लल्लू भाई त्रबार येटले तमारे विद्यार तिमित्रों अही बी करवानू छे त्यार पची दी जू लाखा बंजारा के पास कोन सा प्राणी था तो चवाब आउसे कुत्ता नहीं तमारे आउसे सी लखवानू त्यार पची त्री जू कुत्ता रात को बंजारे के पड़ाव की रखवाली करता था क्यों की त्यार पची लाखा बंजारा रुप्यों की मदद के लिए कौन से नगर में पहुचा त्यार पची नू से लाखा के पास जमानत के रुख में क्या मागा तो जवाबा उसे कुत्ता इटले ही तमारे डी लखवानू रे से छट्टू कुत्ते ने किसका पिछा किया चोरो का इटले ही तमारे उसे डी लखवानू त्यार पची सेठ ने कुत्ते को कैसे थप थपाया तो प्रेम से तो अहीं जवाब आउसे A, प्रेम से, तियार पछी प्रश्ण छे, कुता किस्त से मिलने के लिए जल्दी जल्दी भागने लगा मालिक से, तो अहीं तमारे जवाब सुआउसे A, तियार पछी नव मुवाप्त वामा वेलू छे, के लाखा क्या देखकर चकित हो गया, तो के जवाब आउसे A, तियार पछी दस मुव, सेठ ने कुत्ते को मुव्त कर दिया, क्योंकि? कुत्ते ने सेठ के प्रती अपनी वफादारी दिखाई थी, येटले जवाब ही तमारे सुआउसे C, तियार पछी लाखा ने कुत्ते की समाधी बनवाई, क्योंकि? तो तेनों जवाब आउसे कुत्ता वफादार ख्राणी था, येटले ही जवाब सुआउसे C, तियार पछी पेज नंबर बार, पेज नंबर बार माँ बार मोवी कल्व, यह समाधी कुत्ते की वफादारी की कथा खाली जगिया को सुना रही है, तो जवाब आउसे A, सुआ तियार पछी रिक्त स्थानों की पूर्ती कीजे के गुजरात के पाट्रण जिले में राधनपूर नाम का एक चोटासा नगर है, जवाब सुआउसे राधनपूर, तियार पछी कुत्ता बड़ा वफादार था, जवाब सुआउसे कुत्ता, मैं आपकी पुरी रखम खाल जवाब सुआउसे सुद्ध, अपने कुत्ते को देने में बंजारे को बहुत दूख हुआ, जवाब सुआउसे दूख, चोरोने सारा माल सामान चमिन में गार दिया, जवाब सुआउसे माल सामान, महा जाकर कुत्ता अपने पेरों से मिट्टी खोदने लगा, जवाब सु उसे मिठ्टि कुत्य ने मेरी जबान का आतले जबान जबान च बसी के मांखे पर खाली जद्या का प्रहार कर दिया लाठी जबाब मसुआउसे लाठी त्यार पचि उसने मेरे गर चोरी किये गहे माल सामान को वापस दिल्वा दिया है जवाब मां सुववशे माल सामान लाखाली वखादार कुत्तेटी समाधी बनवाई जवाब सुववशे समाधी प्रश्णा नमबर त्रण खराखोटा आपेलाचे तेमा पेलुँछे 3. वियापार में बड़ा खाटा 156 लाखा को माल सामान की जरुरत आ पड़ी के उचे वाक्या खोटू त्यार पजी लाखा ने सेट को अपनी जबान पर विश्वास रखने को कहा साचु बंजारा वहुत दुखी होकर कुट्ता सेट को देखर रुपी लेकर चला गया वाक्या आपन के उचे साचु त्यार पजी कुट्ते को अपने पास आता देखर लाखा बंजारा खोश हुआ खोटू लाठी के मार से कुट्ते को कुछ नहीं हुआ क्यों चे वाक्या खोटू सेट ने स्वयम कुट्ते को मुख्त कर दिया वाक्या क्यों चे साचु कुत्ते के गले में बंदी जिठी देख कर लाखा प्रशन मुआ खोटू कुत्ते के शव को गोधी में लेकर लाखा फुट भुट कर रोने लगा साचू त्यार पछी प्रश्णा नमबर चार निम्न लिखिये प्रश्णों के एक दो वाक्य में उत्तर लिखिये पेलो छे के पाटन कहा है तो जवाब आउसे पाटन गुजरात राज्यों में है गुजरात राज्यों में है वीजु पुराने जमाने में बंजारे क्या काम करते थे तो जवाब आउसे व्यापार का सामान लाने ले जाने का काम करते थे त्यार पची पेज नमबर तेर पर प्रश्ना नमबर त्रण लाखा बंजारा क्या काम करता था और केसे तो जवाब आउसे लाखा बंजारा अपने उटो पर गाउं का मान सामान लाद कर शहरों में ले जाता था और वहां से मिस्री, बूड, मसाले आधी भर कर गाउं तक ले जाता था चोथू बंजारे का नाम लाखा बंजारा क्यों पड़ा क्योंकि वह लाखों का व्यापार करता था बंजारा सेट के पास क्यों गया तो एक बार बंजारा व्यापार में मार खा गया व्यापार में मार खा गया और रुपयों की जरुरत आपड़ी थी त्यार पछी छट्ठो प्रश्ण छे सेठने आखिर में कोंसी बात प्रस्तुत की तो तेनों जवाबाव से सेठने आखिर में गीर्वी रखने के लिए कोई वस्तु न होने पर लाखा को उसका फुत्ता जब तक वह पैसे वापस न लोटा दे तब तक भीर्वी रखने की बात प्रस्तुत की त्यार पछी पूछ दिनों के बाद सेठके गर सेठके घर कौनसी घटना घटी तो एग राद कुछ लुटेरे सेठकी दुकान को तोड़ कर वहाँ से माल सामान चोरी करके ले गए त्यार पछी आठनों कुत्ते ने जोरो का पिछा करके क्या देख लिया तो उनों ने जहां माल सामान चिपाया था उस जगह को देख लिया कुत्ते ने सेठके सामने जोरी की बाद कैसे प्रस्तुत की तो जबाबाव से कुत्ते ने भूख भूख कर त्यार पछी दस्मू कुत्ता सेट को की स्थान पर ले गया तो कुत्ता सेट की तोती पकड कर आगे खिचने लगा सेट कुत्ते के पीछे पीछे चलने लगे इस तरह तो विद्यार्थे मित्रों त्यार पची अग्यार्मों प्रश्णा छे ए हवे आपने आउत्ता वीडियो मां जोसु अस्तु जैहिंद वंदे मात्र